हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे अपने Surface Chemistry का टेस्ट नंबर टू। इसमें जो मोस्टली क्वेश्चंस हैं हमारे वो हैं कोलोइडल solution से रिलेटेड। जैसे कि आप सभी को पता है जो हमारा Master Cadre का एग्जामिनेशन है उसके अंदर जो हमारे पास कोलोइडल solution वाले पार्ट से एक क्वेश्चन डेफिनेटली आता है। ठीक है, Surface Chemistry को तीन पोर्शन में पढ़ते हैं हम, एक होता है एड्सॉर्प्शन, एक होता है कैटालिसिस और एक होता है हमारे पास कोलोइडल सॉल्यूशंस। तो एवरेज हर साल, ठीक है, दो क्वेश्चन Surface Chemistry से डेफिनेटली पूछे जाते रहे हैं। Surface Chemistry Master Cadre का one of the most important topics है, बिकॉज हर साल इससे दो क्वेश्चन एटलीस्ट आते हैं और दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं अगर हमें आते होंगे तो हम विद इन सेकेंड्स वो क्वेश्चन कर देंगे, बिकॉज इसमें काफ़ी कुछ कैलकुलेशन वाला नहीं होता, ठीक है ना, थ्योरेटिकल होता है, ईजी चैप्टर होता है, इसलिए इस टॉपिक को तो आपने स्पेशल स्ट्रेस देके पढ़ना ही पढ़ना है। ये Surface Chemistry एक ऐसा टॉपिक है, अगर क्वेश्चन आएगा तो आप डायरेक्टली टिक करोगे, आपका टाइम भी सेव होगा। बट इस चैप्टर में काफ़ी सारी थ्योरी है तो वो हमें प्रॉपर वे में पढ़नी भी है और समझनी भी है। चलो पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। While coagulating a negative charge lyophobic colloid, a lesser amount of AlCl3 is required when compound to that of NaCl because। ठीक है, आप सभी ने हार्डी शूजले रूल पढ़ा होगा, हार्डी शूजले रूल। ठीक है, उस रूल के अकॉर्डिंग क्या होता है, जैसे हमारे पास नेगेटिव चार्ज कोलोइड है तो नेगेटिव चार्ज कोलोइड को अगर हमने प्रेसिपिटेट में कोएगुलेट करवाना है तो हमें क्या चाहिए होता है, पॉजिटिव आयंस चाहिए होते हैं। जैसे मैंने तीन आयंस ले लेता हूँ, A L plus three, M G plus two and N A plus. तो हार्डी शूजले रूल ने क्या बोला था कि जितना ज़्यादा चार्ज होगा, जितना ज़्यादा चार्ज होगा, अगर नेगेटिव कोलोइड है तो पॉजिटिव जितना चार्ज होगा उतनी क्या होती है उसकी कोएगुलेटिंग पावर होती है। तो कोएगुलेटिंग पावर का ऑर्डर क्या आ जाएगा, ए एल प्लस थ्री की हाईएस्ट कोएगुलेटिंग पावर आ जाएगा। तो इसका रीज़न बेसिकली क्या होता है, चार्ज होता है, ठीक है ना। The ionic charge of A L plus three is three times that of N A plus. तो ये क्या आ जाना था हमारे पास, करेक्ट आंसर आ जाना था, जो कि हमारा हार्डली, हार्डी शूजले रूल के बेस के ऊपर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, पेप्टाइजेशन क्या होता है, ठीक है ना। अगर हम किसी पीपी तो, पीपीटी को कोलोइडल solution में कन्वर्ट करते हैं, ये पीपीटी को प्रेसिपिटेट को कोलोइडल solution के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं पेप्टाइजेशन। अगर हम किसी कोलोइडल solution से दोबारा से प्रेसिपिटेट बनाते हैं तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं कोएगुलेशन, या इसी को हम बोलते हैं फ्लॉकुलेशन। इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्लॉकुलेशन बोलते हैं। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या गया है, पेप्टाइजेशन क्या होता है। तो पेप्टाइजेशन क्या होता है, इसमें प्रेसिपिटेट को हम किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, कोलोइडल solution के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्रिटिकल माइसल कंसंट्रेशन के बारे में पूछा है आपसे कि क्रिटिकल माइसल कंसंट्रेशन क्या होती है हमारे पास। वो वो कंसंट्रेशन जहाँ पे माइसल फॉर्मेशन स्टार्ट होता है, वो मिनिमम कंसंट्रेशन जहाँ पे माइसल का फॉर्मेशन स्टार्ट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, क्रिटिकल माइसल कंसंट्रेशन। और वो टेम्परेचर यहाँ पे माइसल का फॉर्मेशन स्टार्ट होता है उसको हम बोलते हैं क्राफ्ट टेम्परेचर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा, concentration at which micelle formation start for a surfactant molecules. तो ये भी इजी क्वेश्चन था, इस तो आप सभी ने ये अच्छे से कर दिया होगा, ठीक है, आसान क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट है गोल्ड नंबर क्या होता है, ठीक है, गोल्ड नंबर वेरी इंपॉर्टेंट। ये गोल्ड नंबर किन के लिए डिफाइन करते हैं हम, लायोफिलिक कोलोइड्स के लिए। ये किन के लिए डिफाइन करते हैं, लायोफिलिक कोलोइड्स के लिए डिफाइन करते हैं। और ये बेसिकली बताता है किसको है, प्रोटेक्टिव पावर को बताता है, प्रोटेक्टिव पावर को बताता है। किन की प्रोटेक्टिव पावर को बताता है, लायोफिलिक कोलोइड्स की प्रोटेक्टिव पावर को बताता है। किन को प्रोटेक्ट करते हैं, लायोफोबिक को, ठीक है ना। तो लायोफिलिक कोलोइड्स के लिए क्या डिफाइन होता है, गोल्ड नंबर डिफाइन होता है। तो protective power of lyophilic colloids, ठीक है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं, गोल्ड नंबर बोलते हैं। गोल्ड नंबर का फॉर्मूला भी आपको आना चाहिए, कैसे हम गोल्ड नंबर को कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट है which of the following ions have minimum value of flocculating power. मतलब किसकी मिनिमम पावर क्या होगी, फ्लोकुलेटिंग पावर। फ्लोकुलेटिंग पावर बोल दो या कोएगुलेटिंग पावर बोल दो, एक ही बात है, ठीक है ना। फ्लोकुलेटिंग और कोएगुलेशन एक ही मीनिंग होता है। तो जिसके ऊपर जितना चार्ज कम होगा उसकी फ्लोकुलेटिंग पावर क्या होगी, उतनी कम होगी। नाइट्रेट आयन क्या होता है, N O three minus. Sulphate ion क्या होता है, सॉरी सल्फाइट आयन है, तो सल्फाइट आयन होता है S O three two minus. Phosphate ion होता है P O four minus three. Sulphate होता है S O four minus two. तो जिसके ऊपर चार्ज कम उसकी फ्लोकुलेटिंग पावर भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा option number A. Next question है हमारे पास, lyophilic sols are more stable, ठीक है। लायोफिलिक तो मोर स्टेबल होते हैं because इनकी एक्सटेंसिव सॉल्वेशन होती है, काफ़ी ज़्यादा क्या हो जाती है, सॉल्वेशन हो जाती है। ये सॉल्वेशन का क्या मतलब है कि जो हमारे पास डिस्पर्स्ड फेज के पार्टिकल्स हैं उनको कौन सराउंड कर लेता है सराउंडिंग में, डिस्पर्जन मीडियम के पार्टिकल। जब भी सराउंडिंग होती है, जब सॉल्वेशन होता है तो उससे अट्रैक्शन बढ़ता है, अट्रैक्शन बढ़ता है तो अट्रैक्शन बढ़ने से क्या होती है, एनर्जी कम होती है और स्टेबिलिटी बढ़ती है, ठीक है ना। जो हमारे पास लायोफिलिक कोलोइड्स होते हैं उसमें dispersed phase and dispersion medium के बीच में क्या होती है, अट्रैक्शन होती है। अगर अट्रैक्शन होगा तो एनर्जी कम होगा, एनर्जी कम होगा स्टेबिलिटी बढ़ेगा। तो स्टेबिलिटी बढ़ता है किसकी वजह से है, हाई सॉल्वेशन की वजह से बढ़ता है। तो the colloidal particles are highly solvated या एक्सटेंसिवली सॉल्वेटेड। तो इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आपके सिक्स क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर होगा option number C. I hope आप सभी का सही होगा।
नेक्स्ट है emulsion can be destroyed by, ठीक है, इमल्शन कुछ नहीं होता, एक हमारे पास क्या होता है, कोलोइड ही होता है। तो कोलोइड को हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, या तो उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दें तब भी हमारे पास कोलोइड खत्म हो सकता है, या उसका इलेक्ट्रोफोरेसिस कर दे जो हमने पढ़ा भी था क्लास के अंदर, ये इलेक्ट्रोफोरेसिस कर देंगे। सपोज हमारे पास इमल्शन कोई नेगेटिव चार्ज कोलोइड है, ठीक है ना, तो इलेक्ट्रोफोरेसिस में क्या होता है, हम इलेक्ट्रोड्स लगाते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम क्या होते हैं, इलेक्ट्रोड्स लगाते हैं। सपोज करो ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड है, ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड, नेगेटिव इलेक्ट्रोड को हम क्या बोलते हैं, कैथोड, और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को हम बोलते हैं क्या, एनोड। और यहाँ पे हम क्या भर देते हैं, कोलोइडल solution को भर देते हैं। सपोज करो कोलोइडल solution हमारे पास नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज हमारे पास कोलोइडल solution है, तो नेगेटिव चार्ज किसकी तरफ मूव करेगा, पॉजिटिव चार्ज की तरफ मूव करेगा। नेगेटिव चार्ज कोलोइडल solution किसकी तरफ मूव करेगा, पॉजिटिव की तरफ, और नेगेटिव और पॉजिटिव मिलकर आपस में क्या बना लेंगे, कोएगुलेट कर लेंगे, ठीक है, आपस में क्या कर लेंगे, कोएगुलेट का फॉर्मेशन कर लेंगे। अगर कोएगुलेट हो गया तो हमारे पास इमल्शन भी क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। I hope आप लोगों ने इलेक्ट्रोफोरेसिस को अच्छे से पढ़ लिया होगा, तो आपने क्वेश्चन ईजिली कर दिया होगा। उसके बाद जो हमारे पास कोलाइडल पार्टिकल होते हैं उनके साइज़ के बेसिस के ऊपर पूछा गया है, तो हमें पता है वन नैनोमीटर से लेके थाउजेंड नैनोमीटर तक होता है साइज़। तो वन नैनोमीटर किसके इक्वल हो जाएगा, ten raise to power minus nine metre to, ठीक है, थाउजेंड नैनोमीटर किसके इक्वल हो जाएगा, ten raise to power minus six metre. चाहे इसको हम ऐसे लिख लेते हैं, ten raise to power minus six metre to ten raise to power minus nine metre, जो कि हमें ऑप्शन नंबर ए के अंदर मेंशन है, ठीक है। तो ये भी इजी क्वेश्चन था, I hope आप सभी स्टूडेंट्स का सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, instabilization of the dispersed phase in a lyophobic sol is due to, ठीक है, किसी भी लायोफोबिक सोल की स्टेबलाइजेशन किसकी वजह से होती है, उसके ऊपर प्रेजेंट चार्ज की वजह से। जैसे हमारे पास कोई लायोफोबिक सोल है ए जी आई, ठीक है, ए जी आई हमारे पास क्या है, एक लायोफोबिक सोल है। अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, इसके जो कॉमन आयन होता है, कॉमन आयन कौन सा है, आई नेगेटिव, ठीक है ना, आई नेगेटिव को क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करवा लेंगे, ठीक है ना। इसको हम किसके थ्रू एक्सप्लेन करते हैं, प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन ऑफ आयंस के थ्रू एक्सप्लेन करते हैं। जब भी ए जी आई के अंदर हम के आई को ऐड करते हैं, ठीक है ना, के आई को ऐड करते हैं तो आई नेगेटिव क्या हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है। अब जो आई नेगेटिव है फर्दर क्या कर लेता है, के पॉजिटिव को एब्जॉर्ब कर लेता है अपने सरफेस के ऊपर। ये जो आई नेगेटिव है वो फर्दर क्या कर लेता है, के पॉजिटिव को एब्जॉर्ब कर लेता है। इस तरह से हमारे पास इलेक्ट्रिकल डबल लेयर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है ना। पहली लेयर किसकी बन जाती है, आई नेगेटिव आयंस की, और दूसरी लेयर किसकी बन जाती है, के प्लस आयंस की। तो इसको बेसिकली हम बोलते क्या है, इलेक्ट्रिकल डबल लेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल डबल लेयर। ये इलेक्ट्रिकल डबल लेयर जो पहली लेयर होती है इसको हम बोलते हैं फिक्स्ड लेयर, और जो दूसरी लेयर होती है हमारे पास वो उसको हम बोलते हैं क्या, मोबाइल लेयर, या इसी को हम बोलते हैं क्या, डिफ्यूज्ड लेयर।
और जो पोटेंशियल डिफरेंस, देखो यहाँ पे जो फिक्स लेयर है वो नेगेटिव चार्ज है, जो मोबाइल लेयर है वो पॉजिटिव चार्ज है। अब जो fixed layer and mobile layer के बीच में कुछ पोटेंशियल डिफरेंस आता है, जब भी चार्जेस का सेपरेशन होता है तो वहाँ पे क्या जनरेट होता है, पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है। इसकी वजह से जो पोटेंशियल जनरेट होता है उसी पोटेंशियल को हम क्या बोलते हैं, जेटा पोटेंशियल बोलते हैं। तो जेटा पोटेंशियल क्या होता है, basically potential difference between fixed layer and mobile layer, ठीक है। और जेटा पोटेंशियल की हम क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोकाइनेटिक पोटेंशियल बोल देते हैं। इसी को हम क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोकाइनेटिक पोटेंशियल बोल देते हैं, ठीक है। तो किसी भी कोलोइड की जो लायोफोबिक होता है उसकी स्टेबिलिटी होती है due to the formation of electrical double layer, ठीक है ना। इलेक्ट्रिकल डबल लेयर के कारण क्या होती है, इसे लायोफोबिक कोलोइड की क्या होती है, स्टेबिलिटी होती है। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option number C. Next question क्या है हमारे पास, the ability of an ion to bring about the coagulation of a colloid depends upon, ठीक है ना। अब कोई कोएगुलेशन करवाना है, सपोज करो नेगेटिव चार्ज कोलोइड है, नेगेटिव चार्ज कोलोइड है तो हमें क्या लेना पड़ेगा, पॉजिटिव आयन लेना पड़ेगा, पॉजिटिव आयन फॉर कोएगुलेशन। अगर हमारे पास नेगेटिव चार्ज कोलोइड है तो हमारे पास क्या होगा, पॉजिटिव आयन लेना पड़ेगा नेगेटिव चार्ज कोलोइड के लिए, ठीक है। अगर हमारे पास पॉजिटिव चार्ज कोलोइड है तो उसके लिए हमें क्या लेना पड़ेगा, नेगेटिव आयन लेना पड़ेगा, नेगेटिव आयन फॉर कोएगुलेशन। ये सभी को आता होगा कि नेगेटिव चार्ज कोलोइड है तो पॉजिटिव आयन लेना पड़ता है, पॉजिटिव चार्ज कोलोइड है तो नेगेटिव आयन लेना पड़ता है। उसके बाद जो हमारे पास कोएगुलेशन पावर होती है जो किसके ऊपर डिपेंड करती है, एक तो चार्ज के नेचर के ऊपर डिपेंड करती है कि मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड मतलब कि एम जी प्लस टू ले रहे हैं या ए एल प्लस थ्री ले रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है जिसके ऊपर ज़्यादा चार्ज होता है उसी को हम प्रेफर करते हैं। तो मैग्नीट्यूड के ऊपर भी डिपेंड करती है और चार्ज के ऊपर भी डिपेंड करती है। चार्ज के ऊपर डिपेंड कैसे करेगी, अगर पॉजिटिव चार्ज कोलोइड है तो नेगेटिव आयन लेंगे, अगर नेगेटिव है तो पॉजिटिव लेंगे। तो चार्ज के ऊपर भी डिपेंड करती है और मैग्नीट्यूड के ऊपर भी डिपेंड करती है क्या, कोएगुलेटिंग पावर, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा हमारे लिए, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्या आता है, मिल्क इज, ठीक है, मिल्क में क्या होता है, ठीक है, मिल्क एक एग्जाम्पल होता है इमल्शन का। तो मिल्क में होता क्या है बेसिकली, डिस्पर्स्ड फेस होता है, एक डिस्पर्जन मीडियम होता है। एंड मिल्क के केस में डिस्पर्स्ड फेस भी हमारे पास लिक्विड होता है और डिस्पर्जन मीडियम भी लिक्विड होता है। बेसिकली डिस्पर्स्ड फेस क्या होता है, फैट्स होते हैं, फैट्स हो गए, ऑयल्स हो गए, और जो डिस्पर्जन मीडियम होता है वो क्या होता है, मिल्क होता है। तो इस तरह के कोलोइडल solution को हम क्या बोलते हैं, इमल्शन बोलते हैं, ठीक है। इजी क्वेश्चन था, काफ़ी पुराना क्वेश्चन है यूपी पीजीटी का। ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपसे गोल्ड नंबर का पूछा गया है। तो गोल्ड नंबर का जिन स्टूडेंट्स को फॉर्मूला पता है वो तो कर देंगे। तो गोल्ड नंबर का हमारे पास फॉर्मूला होता है number of milligram of, number of milligram of protective colloid Divide by volume of gold sol into ten, ठीक है ना, टेन होता है भाई इंटू टेन, ठीक है ना। मैंने अपनी क्लास में एज it is ये वाला फॉर्मूला पढ़ा रखा है। तो यहाँ पे number of milligrams of protective colloid कितने ऐड किए हैं, zero point two five gram. ध्यान से स्टूडेंट्स इसको किसमें कन्वर्ट कर लेना, मिलीग्राम के अंदर कन्वर्ट कर लेना, ठीक है ना। तो zero point two five gram है into ten raise to और थ्री कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास मिलीग्राम। उसके बाद वॉल्यूम ऑफ गोल्ड सोल कितना लिया हमने, hundred C C. Hundred C C का मतलब क्या हो जाएगा, हंड्रेड एम एल हो जाएगा। तो नीचे क्या आ जाएगा, हंड्रेड एम एल आ जाएगा, इंटू क्या कर देंगे टेन, ठीक है, ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, ये कितना हो जाएगा, thousand, thousand into point two five, ठीक है, thousand into point two five कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी, नहीं सॉरी थाउजेंड और टेन थाउजेंड हो जाएगा, टेन थाउजेंड इंटू ये हो जाएगा हमारे पास टू फाइव जीरो जीरो, ठीक है ना, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा ये हमारे पास, और डिवाइड बाई क्या आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है ना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास करेक्ट आंसर आएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर था जो वो था ट्वेंटी फाइव। तो ये डेफिनेशन जो गोल्ड नंबर की होती है आपको डेफिनेटली आनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under the influence of applied potential the speed of dispersion medium is known as, ठीक है ना। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्लास में एज it is करवाया हुआ है। जब भी हमारे पास डिस्पर्जन मीडियम जो मूव करता है, जो हमारे पास डिस्पर्जन मीडियम मूव करता है, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस बोलते हैं, ठीक है। देखो पोटेंशियल डिफरेंस आ गया, जब भी पोटेंशियल आ गया तब इलेक्ट्रो वर्ड तो आएगा, ये दो ऑप्शन तो वैसे ही कट जाते, ठीक है। और इलेक्ट्रोफोरेसिस में कौन मूव करता है, डिस्पर्स्ड फेस मूव करता है। इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस में कौन मूव करता है, डिस्पर्जन मीडियम मूव करता है। तो ये एज it is मैंने अपनी क्लास में करवाया था आपको, तो I hope आप लोगों ने ये क्वेश्चन कर दिया होगा, ठीक है। ह्यूमन बॉडी का जो ब्लड होता है, ठीक है, देखो ब्लड का काफ़ी सारी बुक्स में पॉजिटिव क्लोराइड दे रखा है, बट ब्लड क्या होता है हमारे पास, नेगेटिव क्लोराइड होता है। ब्लड क्या होता है हमारे पास, नेगेटिव क्लोराइड होता है, बट ब्लड में एक कंपोनेंट होता है जिसको हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन। ये ब्लड का एक कंपोनेंट होता है हीमोग्लोबिन, जो कि हमारे पास क्या होता है, पॉजिटिव क्लोराइड होता है, ठीक है ना। ब्लड में एक कंपोनेंट होता है हीमोग्लोबिन, जो हमारे पास क्या होता है, पॉजिटिव क्लोराइड होता है, बट ब्लड एज, ठीक है, अगर ब्लड पूछा गया तो ब्लड एक नेगेटिव चार्ज क्लोराइड ही होता है। तो इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। With rise in temperature the surface tension, ठीक है, सरफेस टेंशन बेसिकली क्या होता है, किसी लिक्विड मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको हम बोलते हैं क्या, सरफेस टेंशन। अब जैसे ही हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो लिक्विड मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाता है, इसलिए सरफेस टेंशन भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो हमारे पास इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था डिक्रीज। तो I hope आप लोग को पहले फिफ्टीन क्वेश्चंस के video solution क्लियर होंगे और नेक्स्ट फिफ्टीन video solution हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे।